साथियों नमस्कार। इस रील के अंदर हम जानने वाले हैं प्रूनिंग से रिलेटेड बहुत ही महत्वपूर्ण टिप्स। तो चलिए शुरू करते हैं। As you can see here, जैसा कि आप बोर्ड पर देख पा रहे हो, यहाँ पर सूर्य है। सबसे पहली और सबसे मेन बात, पौधे पर सूर्य की किरणें वैसे काम करती है जैसे गाड़ी में गाड़ी की चाबी काम करती है। जब तक गाड़ी में गाड़ी की चाबी नहीं लगेगी तब तक कार आपकी स्टार्ट नहीं होती है। ठीक वैसे ही जब तक पौधे को, पौधे के पत्तों को धूप की किरणें नहीं मिलेगी, सूर्य की किरणें नहीं मिलेगी, पौधा भी आपका स्टार्ट नहीं होता है। आपने चाहे उससे फल बनवाने हो, आपने चाहे उसका फ्रेमवर्क पूरा करवाना हो, नहीं होगा। आप चाहे कोई भी कट, आप चाहे कोई भी कट, प्रूनिंग कट आप पौधे पर लगा दो, जब तक आपके सूर्य की किरणें अच्छे से आपने का दोहन कैनोपी पर अच्छे से नहीं किया हुआ है, तब तक पौधा आपका अच्छे से ग्रो नहीं कर पाएगा। दूसरी चीज दूसरी चीज क्या, जब पौधे पर, जब पत्ते पर सूर्य की किरणें पड़ती है तो क्या होता है, तो प्रोड्यूस के रूप में कार्बोहाइड्रेट बनता है, फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होता है और उससे प्रोड्यूस कार्बोहाइड्रेट निकलता है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ध्यान देने योग्य एक और बात है, यहाँ पर पौधे को आप जैसा खान पान दे रहे हो, यानी कि पौधे को आप जैसे न्यूट्रिएंट्स दे रहे हो, यहाँ पर वो होता है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आप पौधे को नाइट्रोजन दे रहे हो तो यहाँ पर क्या होगा, वो नाइट्रोजन ऊपर आएगा जाइलम परत के द्वारा और यहाँ पर कार्बोहाइड्रेट के साथ मिलकर के अमीनो एसिड का निर्माण करेगा। कैसे अमीनो एसिड का निर्माण करेगा, ऐसे अमीनो एसिड का निर्माण करेगा तो पौधे को ग्रोथ की ओर ले जाए, जो पौधे से वेजिटेटिव ग्रोथ करवाए। और यदि आप उसी जगह पर, नाइट्रोजन की जगह पर यदि आप ऐसे न्यूट्रिएंट्स का यूज कर रहे हो जो पौधे को फ्रूटिंग की ओर ले जाता है, जो पौधे को प्रोडक्टिविटी पर लाता है, वो न्यूट्रिएंट है जैसे पोटाश है, फास्फोरस है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर पौधा वो न्यूट्रिएंट्स कार्बोहाइड्रेट के साथ मिलकर के ऐसे अमीनो एसिड का निर्माण करता है जो पौधे को फ्रूटिंग पर ले जाए, जो पौधे से रिप्रोडक्टिव ग्रोथ करवाए। अब तो यहाँ पर दूसरी बात यह है कि आपको पौधे के न्यूट्रिशन मैनेजमेंट पर भी मेन ध्यान देना है। यदि आप कर रहे हो ऐसा कट, आप अच्छे से रिप्रोडक्टिव कट लगा रहे हो, लेकिन न्यूट्रिएंट आपने नीचे से नाइट्रोजन रखा हुआ है तो वो आपका अच्छे से काम नहीं करेगा। ये बात आपको ध्यान देना है। अब यहाँ से अमीनो एसिड बनता है, अमीनो एसिड से प्रोटीन बनता है, प्रोटीन से फिर कोशिकाएं यानी कि सेल्स बनते हैं। अब कोशिकाएं कैसी बनेगी ये डिपेंड करता है यहाँ पर आप जैसा पौधे को न्यूट्रिएंट्स दे रहे हो, आप पौधे को जैसे पोषक तत्व दे रहे हो, ये उस पर डिपेंड करता है। यदि आप पौधे को ऐसे पोषक तत्व दे रहे हैं जो पौधे को रिप्रोडक्टिविटी की ओर ले जाएगा, तो पौधा कैसे सेल्स का निर्माण करेगा, तो पौधा फ्रूट सेल्स का निर्माण करेगा, फलों की कोशिकाओं का निर्माण करेगा, बीमों की कोशिकाओं का निर्माण करेगा। तो ये बातें बहुत ज्यादा ध्यान देने योग्य है, ये बातें बहुत ज्यादा, इन बातों पर ध्यान देना बहुत ज्यादा आवश्यक है। धन्यवाद।